तो आज फिर एक बार आ गया हूँ आप सभी की समस्याओं का हल लेके और आप सभी का टाइम बचाने के लिए तो आज का जो टॉपिक है वो है how to create an event ticketing system ओके तो इसमें हम पूरा event ticketing system का जो हमारा system है वो पूरा हमने automatically कर दिया है वो ही हम सिखाने आए हैं जैसा कि आप लोगों को पता है new year आने वाला है और new year पे काफी जादा parties जो है organized होती है तो यह जो automation है यह उनहीं के लिए है है ना क्या कर रहा है हम automatically जो है event के tickets create कर रहा है automatically एक QR code generate हो रहा है tickets से related और automatically हमारे जितने भी customers हैं जिनोंने भी tickets खरीदे हैं उनको उनके email पे एक email sent हो रहा है जिसके अंदर tickets हैं और barcodes भी include है as a attachment तो यह कैसे हो रहा है मैं बता देता हूँ आपको सबसे पहले जैसे ही हमारे razor pay में ticket की payment capture होती है तो automatically qr.io के द्वारा एक qr code generate हो जाता है फिर automatically payment करने वाले को उसके gmail पे as a email एक event ticket जो है sent हो जाता है यह सब हम कैसे करेंगे यह सब हम करेंगे razor pay का qr.io से और gmail से integration कराके लेकिन एक problem है problem क्या है कि इन तीनों का आपस में कोई भी integration नहीं है कोई direct connection नहीं है okay so integration तो हम करा लेंगे पहले इन तीनों applications के बारे में जान लेते हैं razor पे हमारा online payment करने का वा receive करने का एक software है और qr.io जो है qr code create करने के लिए एक software है gmail काफी famous application है आप लोगों को पता ही है हमें इन तीनों का जो है integration कराना है आपको पता ही होगा के कोई connection नहीं है इन तीनों के बीच में तो इसी वज़ा से मैं use करूँगा एक software का जिसका नाम है pably connect है जो की एक automation and integration software है जो हमें help करेगा razor पे को qr.io से और gmail से integrate करने में और best part तो यह है इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की coding का आना जरूरी नहीं है एक non-technical बंदा भी यह automation बहुत ही आसानी से set कर सकता है यह automation में कैसे set करता हूँ इसका एक real time example में आपको करके दिखाता हूँ अभी अपनी screen पर ओके सो सबसे पहले हमारे browser में टाइप करेंगे p-a-b-l-y-pably.com प्रेस एंटर सो यह है pably.com के official website दैन अब हम करेंगे sign in ओके मैंने क्लिक किया है sign in पे क्योंकि मेरा account जो है वह already बना हुआ है आप क्लिक करना sign up free पे जैसा कि हमाँ पे दिया हुआ था ओके दैन खुलेगा ह अपने workflow को एक नाम दे देता हूँ मैं अपने workflow को नाम दे देता हूँ razor pay to gmail मैंने नाम दिया है razor pay to gmail आप जो नाम देना चाहें वो नाम दे सकते हैं create पे क्लिक करने के बाद मेरे workflow का नाम हो गया है razor pay to gmail एक important बात इस वीडियो के description box में आपको एक link मिलेगा जो की होगा इसी workflow का जिस पे क्लिक करके आप ये same amazing workflow अपने account में यूज कर सकते हैं वो भी एक दम free में workflow को नाम देने के बाद हमारे सामने आ गई है दो विंडो एक है trigger window जिसका मतलब है when this happens जब भी ऐसा हो action है do this ऐसा कर दो है ना trigger का मतलब जब भी ऐसा हो reaction मतलब do this ऐसा कर दो तो हमारे topic के अनुसार जब भी हमारे razor pay में कोई payment capture हो तो automatically उस payment करने वाले को उसके gmail पे वो ticket मिल जाए जिस ticket की उसने payment की है तो इसके लिए जो हमारा trigger होगा वो होगा razor pay first application में हम choose करेंगे razor pay को razor pay को choose करने के बाद हम trigger event में choose करेंगे यहाँ पर और भी सारे options हैं किसी को भी choose कर सकते हैं workflow के according मेरी जो workflow की need है वो है payment capture क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा trigger काम करें जब भी payment capture हो webook url दी है copy कर लेता हूँ और नीचे दी है कुछ instructions इन instructions को करता हूँ follow और इस webook url की help से मेरे website पर जाऊंगा नीचे scroll करूंगा option है settings का settings पर क्लिक करूंगा settings पर क्लिक करने के बाद यह second number पर option है webooks का webooks पर क्लिक करूंगा then यहाँ पर एक option है add new webook का click करूंगा add new webook पर then family connect ने जो webook url दी थी उसे copy करके जो है मैं यहाँ पर paste कर दूंगा webook url के section में यह paste कर दी मैंने then active events के अंदर मुझे select करना होगा payment captured को okay so मैं payment captured को click कर लेता हूँ then मैं click करता हूँ create webooks पर so webooks saved successfully बता रहा है then यहाँ पर भी waiting for webook response का option दे रहा है तो अब हम क्या करते हैं अब हम जो है response create करते हैं हम एक customer बनके या guest बनके चलते हैं और हमारा जो new year event है उसका जो payment page है उसको हम जो है payment कर देते हैं ठीक है फिर देखते हैं कि उसका data public connect के पास पहुचता है के नहीं आता हूँ मैं payment page पे यह payment page है new year event है details हमारी यहाँ पे नीचे दी हुई है जियो garden मुंबई में है date है हमारी सामने अब हम यहाँ पे payment details के अंदर जो है amount 1800 रुपीज है पहले से ही ठीक है email मैं यहाँ पे डाल देता हूँ garymonro677 at gmail.com जिनका gmail मेरे पास already खुला हुआ है okay जब email आएगा तो इनके पास यह आएगा that's why मैंने open करके रखा है अब चलके मैं क्या करता हूँ payment कर देता हूँ okay आ गया page पे यहाँ पे details फिल कर दी है 1800 रुपीज का amount है email डाल दिया garymonro677 at gmail.com जिसका email अभी open करके दिखाया मैंने आपको phone number जो है phone number डाल देता हूँ 7566-328-956 ठीक है garymonro है full name ठीक है pay कर देता हूँ ठीक है pay कर देता हूँ then card पे click करता हूँ यहाँ पे मैं अपनी card details जो है fill कर देता हूँ okay card details fill कर देता हूँ expiry date जो है डाल देता हूँ card holder name है हमारा garymonro garymonro ठीक है CVV भी डाल देता हूँ ठीक है then अप click करता हूँ pay 1,800 रुपीज ठीक है success पे click कर देता हूँ so जो payment है वो successful हो जाएगी okay so payment successful हो गई है 1800 रुपीज की thank you for your payment ठीक है बता रहा है चलके check करते हैं पैबली connect के पास की वहाँ पे जो है यह details पहुंची है नहीं so yes यहाँ पे response received हो गया है successfully और एकदम positive response आया है जैसा कि हमने payment जो है महाँ पे fill किया था 1800 रुपीज का लेकिन यहाँ पे जो है दो zero extra दिख रहे हैं तो भी हमें इसका तो कोई payment का तो कोई काम नहीं है इसलिए हम उसको वैसा ही रने देंगे ठीक है नीचे आ जाएंगे जैसे की card name Gary Monroe था बिलकुल सही ओके phone number जो हमने fill किया था और email address वगरा वगरा सारी details हमारे पास आ गई है और हमने successfully integrate कर दिया हमारे Razor Pay को Pebly Connect अब क्या चाहते हैं अब हम चाहते हैं कि QR code जो है वो create हो जाए तो उसके लिए हम use करेंगे second application का जिसका नाम है qr.io so search करके select कर लेता हूँ qr.io को then action event में choose करूँगा generate qr code को क्योंकि मैं चाहता हूँ के qr code generate हो जाए जब भी कोई payment करें so connect पे click करता हूँ then click करता हूँ add new connections पे then connections के लिए मुझसे मांग रहा है API की API कहा मिलेगी कैसे मिलेगी instruction नीचे दिये हूँ है चलता हूँ अपने qr.io के account पे सो यह मेरा qr.io का account है ना क्या करूँगा click करूँगा पहले dashboard पे जाऊंगा यहाँ पे option है admin.pably.com नाम से मेरा जो है यह account है नीचे fourth में third वाला account settings का option है account settings पे click करके आप देखेंगे second option है API की का उस पे click करना है यह API की को copy करना है API की को copy करने के बाद pably connect पे आना है और यहाँ पे paste कर देना है ठीक है simple save पे click कर देना है save पे click करने के बाद क्या होगा qr.io connect हो जाएगा pably connect से जैसा कि यहाँ लिखा आ रहा है connect होने के बाद सबसे first जो field आई है data की आई है जो की required है यहाँ पे data आप क्या चाहते हो कि qr जब भी कोई customer या guest जो है हमारा qr code scan करें तो वह कहाँ पे redirect हो जाए ना कौन सी link पे चले जाए तो यहाँ पे आपको वह link डाल देनी है वह website डाल देनी है जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ pably.com डाल देता हूँ अपनी एक्जामपल के लिए अपनी website का नाम डाल देता पैबली.com आपको जहां पे भी आपके customers को redirect करना हो scan करने के बाद जो है हमारा qr code तो आप वह वाली website डालें ठीक है facilities दी हुई है आप यहाँ पे आके जो है अपने according इनको fill कर सकते हैं और set कर सकते हैं dynamic चाहिए कैसा चाहिए static चाहिए ठीक है तो यहाँ से आप सब select कर सकते हैं मैं क्लिक कर रहा हूँ save and send test request पे save and send test request पे क्लिक करने के बाद के बाद जो है मुझे मिल गया है svg में image का link qr code का और png में भी सो मैं इसको link को copy करके एक बार जो है एक new tab में open करके देख लेता हूँ download करके कि वहाँ पे यह आता है के नहीं download हो जाएगा yes तो यह qr code create हो गया है विसे जब भी कोई sign करेगा है ना जब भी कोई sign scan करेगा sorry scan करेगा तो automatically वह यहाँ पहुच जाएगा ना pably.com पे है ना sign करने के बाद तुरंत है ना तो अब हम क्या करते हैं अब हम आ जाते हैं वापिस कहां पे हमारे pably connect पे ठीक है यह मैं काट देता हो अब मैं क्या चाहता हूँ अब चाहता हूँ कि Gary Monroe के नाम से टिकेट जो है वह create हो जाए तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा उसके लिए मुझे एक और application का यूज करना होगा जिसका नाम है Google Docs Google Docs में मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरह से टिकेट बना के रखा है कुछ इस तरह से मैंने टिकेट बना के रखा है जिस फोल्डर का नाम है new year event ticket template ओके यह template मैंने create किया है आप भी create कर सकते हैं अपने according जैसे आपको जिस तरीके से करनी हूँ मैंने roughly टिकेट बना दिया है आप और भी अच्छे तरीके से बना सकते हैं तो आप देख रहे होंगे यह curly brackets के अंदर name लिखा हुआ है curly brackets में token number लिखा हुआ है ऐसा क्यों? मैं आपको बता देता हूँ यह variables हैं यह हर ticket के अंदर change होंगे आप भी जिन जिन words को change करवाना चाहते हैं उन्हें variables बना दिये जैसे कि name हर ticket में change होगा name सेम नहीं रहेगा obvious सी बात है token भी हर ticket में change होगा that's why यहाँ पे जो है name और token के यह हमने variable बनाए है और जो हमारा qr code है वो यहाँ पे आएगा थर्ट वाले पे ठीक है तो अब मुझे क्या करना है मुझे event new year event ticket वाली template को integrate करना है किससे पैबली connect से that's why मैं पैबली connect में जो है अपनी एक और action step add करके यहाँ पे search करूंगा google docs को google docs को मैंने search कर लिया है search करके select कर लिया है then action event में मैं choose करूंगा नीचे scroll करके create document from template so template के द्वारा हम एक document create करेंगे connect पे click करूंगा then add new connections पे click करूंगा connect with google docs पे click करूंगा अब उस account को choose कर लूंगा जिस account में वो template है तो वो है शायद आशी राय वाला account yes यह आशी राय वाला ही account open है okay यहाँ पे that's why मैं यहाँ पे choose कर लूंगा account आशी राय वाला okay क्योंकि उसी में वो google docs template जो है वो मौझूद है continue पे click करूंगा don't worry pably connect is 100% safe okay authorization successful हो गया है okay पे click करूंगा then मेरा google docs अभी successfully connected है pably connect से then template document सबसे first जो मेरा आया है required है जो की template document का ठीक है तो मुझे क्या करना है मुझे यहाँ पे उस नाम किस नाम से है मेरा जो template है वो है new year ticket template के नाम से okay सो मुझे यहाँ पे search करके उसे select कर लेना है मुझे select करना है new year event okay यहाँ गया new year event ticket templates का है न और आप देख रहूंगे यह सारे कई सारे नाम आ रहे हैं तो यह सारे folders है मेरे google docs में जो उनके नाम आ रहे है यहाँ पे इसलिए आ रहे है क्योंकि अभी मेरा google docs integrated है पैबली कनेक्ट से देथवा है उसका data यहाँ पे reflect हो रहा है तो अभी मेरा जो काम है वो है new year event टिकेट template वाली जो हमारा folder उसको select करना से select कर लिया है मैंने डाया ठीक है template document को ठीक है अब मैं आ जाता हूं नीचे new documents name अब जो हमारा एक new document बनेगा Gary Monroe का जो है उसको हम क्या नाम देना चाहेंगे ठीक है तो उसको मैं नाम दे देता हूं इवेंट टिकेट ओके टिकेट और यहां पर मैं नाम मैप कर देता हूं Gary Monroe का ठीक है टिकेट और यह रहा Gary Monroe का नाम कार्ड वाला नहीं फुल नेम ओके Gary Monroe ठीक है यह नाम से जो है एक नया create हो जाएगा हमारा template document बनके आ जाएगा ठीक है अब आजाते है new documents location में ओके सो location जो है हमारी यह पूछ रहा है कि इन यह जैसे मेरे इतने सारे folders है ना तो यह मैं जैसे ही इस पर click करूँगा तो यह सारे folders के नाम आने लगेंगे यह मुझसे पूछ रहा है कि यह जो new document create होगा यह आप कौन से folder में save करना चाते हैं तो यहां पर नीव फोल्डर ही create कर लेता हूं ना जिसको मैं नाम देता हूं new year नाम दे दिया आप कुछ भी दे सकते हैं यह आ गया सबसे उपर अब मैं क्या करता हूं मैं new year नाम से folder को select कर लेता हूं आप देख रहे होंगे blank anywhere वाला folder अभी बिल्कुल है ना आता हूँ आप इस पैबली connect पे और name जो है यहाँ पे मैं Gary Monroe का name map कर देता हूँ यह जो दो field है ना यह वाली वो variable वाली field है यह name वाली और यह token वाली ठीक है है यह automatically होँगी अभी हम एक बारी map करना होगा बाकी आगे फिर पैबली connect करता जाएगा ठीक है जो भी चीज हम map करेंगे वो सब automatically होँगी नेम पे click किया और यहाँ पे Gary Monroe जो है हमारे customer उनका name map कर द एक second यह राफूल नेम ओके Gary Monroe यह मैंने map कर दिया simple आपको मैंने शायद map करना नहीं बता है map करना क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूँ जब हमें trigger application से कोई data जो है मिलता है जब हम वही same to same data हमारी action application में या कहीं और select करके add कर देते हैं तो उसी को हम कहते है mapping okay example आपने देखी लिया है फिर एक और बार दिखा देता हूं जैसे कि token number अभी token number में क्या रखना चाहता हूं मैं चाहता हूं token number तो सबका बदलता रहेगा तो मैं click करता हूं blank field पे और razor पे तो token number जो है मैं रख देता हूं payment का जो number होता है वह वाला okay तो मैं नीचे आ जाता हूं यह व करके add कर दिया इसी को कहता है mapping क्लिक करता हूं save and send test request पर so save and send test request पर जैसे ही click करूंगा तो document एक create हो जाएगा folder में किस folder में जो folder में ने select किया था ठीक है response received हो गया है positive response से चलके check कर आता हूं आपको new year वाले folder में जैसा कि आप देख पा रहे हैं ticket Gary Monroe के नाम से जो है हमारा document create हुआ है open करके देख लेते हैं यहां पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं automatically जो है यहां पर Gary Monroe का नाम और यह token जो है हमारे सामने automatically आ गया है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि अभी तक हमारा automation एकदम perfectly work कर रहा है और हमने अभी तीन application को integrate कर दिया है अब हम क्या तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा उसके लिए मुझे details चाहिए होगी किसकी हमारे Google Docs की यह वाले Google Docs की मुझे details चाहिए होगी उसके लिए क्या करूँगा मैं action step और जो है वो add करूँगा plus पे click करूँगा और action step जो है add करूँगा यहां पे plus पे click करने के बाद मैं यह documents details पे click करके connect पे click कर दूँगा connect पे click करने के बाद पुराना वाला connection ही use करूँगा google docs पहले से connected है that's why तीक है अभी successfully connect हो गया है अभी यहाँ पे क्या करूँगा यह जो map वाला toggle इसको on कर दूँगा then यहाँ पे जो document ID हमें मिली है उसको हम map कर देंगे कहां से कौन सी वाली document ID जो हमें उपर google docs से मिली है यह मिली है हमें document ID यह रही हमारी document ID माइनेस बन दिख रहा था यह रही हमारी document ID इसे हमें map कर देना है click किया blank field पे नीचे option आने लगा google docs का उस पे click किया then नीचे आए document ID पे click करके add कर दिया simple add कर दिया then save and send test request पे click करूँगा okay so save and send test request पे click करूँगा तो उस google docs की जो जितनी भी सारी details है ना हर column हर row की details मेरे सामने यहाँ पे आ गई है अब मुझे क्या करना है मुझे है ना किस column में QR code को add करना है ओ column मुझे वहाँ पे अब मुझे एक और बार जो है google docs को select करना होगा action step पे click करूँगा action step पे click करने के बाद मैं हाँ पे choose application में दुबार से choose करूँगा google docs को search करके select कर लूँगा select करने के बाद action event में जो है इस बार मुझे choose करना होगा है ना नीचे आएंगे scroll करेंगे insert insert an image to a specific location specific location है इस पे करेंगे क्योंकि हम चाहते है कि इस specific location पे जो है वो image add हो जाए काई की QR code की है हमारे ticket के साथ है that's why हमको choose करना होगा insert an image to a specific location को select कर लिया है then connect पे click करूँगा पुराना वाला connection यूज करूँगा पहले connect कर चुका हूँ एक बार google docs को पैबली कनेक्ट से save पे click कर दूँगा save पे click करने के बाद यहाँ पे यह document required जो है first document ID मुझे यहाँ पे map करनी होगी इसको मैं map कर toggle on कर देता हूँ और यहाँ पे document ID जो है उसे map कर देता हूँ ठीक है google docs से जो हमें मिली है यह रही document ID ठीक है map कर दी location index है यह main part है location index सबके document का अलग-अलग होता है मेरे document में अभी अलग आया है that's why मैंने यह details में जो निकाला है ना इसमें है मेरा जो है मेरा वाला जो है मैंने पहले से find करके रखा है वो है 283 okay so मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार नीचे स्क्रॉल करके काफी सारे जो है इसमें आते हैं यह वाला है 283 है ना body content to table, table row, five table cells ठीक है 283 है मेरा मैं यह map कर दूँगा यहाँ पर okay आपके जो है case में अलग होगा आपका आप जहां चाहते हैं आप महा कर सकते हैं आपको find करना होगा ठीक है नीचे आ जाता हूँ location index पर मैं यह वाला data map कर देता हूँ get document details के अंदर मिलेगा मुझे search कर लेता हूँ क्योंकि काफी जादा content है उसके अंदर scroll करते करते काफी दादा time लग जाएगा यहां मैं लिखता हूँ 283 so 283 हमारा यह आ गया 283 वाला मैं map कर देता हूँ actually map नहीं करूँगा सिर्फ 283 ही लिखूँगा आप भी यही करिएगा मैं लिखूँगा 283 ठीक है 283 यहां पर मैंने लिख दिया है then नीचे आ जाता हूँ image URL पर अब हमें जो हमें image URL मिली थी qr.io से उपर वह वाली image URL हमें यहां पर map करनी है blank field पर click करेंगे second option आएगा qr.io का उस पर click करेंगे then यहां पर जो png image है आपको png करनी है तो वो map कर दीजे svg image करनी है तो svg कर दीए अब यहां पर height और जो है हमारी width आपको क्या रखनी है आप अपने साब से according रखिए मैं 500 height रख रहा हूँ width जो है रख रहा हूँ 300 ओके ठीक है then click करूँगा save and send test request पर ओके so save and send test request पर click करने के बाद response received हो गया है और जो है हमारा qr code successfully add हो गया है हमारे google docs में चलके check कर लेते हैं so Gary Monroe वाला google docs open करेंगे जैसा कि आप लोग देख पा रहा है नीचे वाले जो column में हमारा qr code add हो गया है इसे ही आप भी अपना qr code add कर सकते हैं चलता हूँ वापस family connect पर अब मैं क्या चाहता हूँ अब चाहता हूँ कि मैं यह email पर send मैं यह gmail id पर send कर दूँ Gary Monroe के यह ticket तो उसके लिए मुझे एक action step और add करनी होगी और आप मुझे select करना होगा फिर से किसको google drive को क्यों select करना होगा क्योंकि अभी google drive की यह जो file है यह सिर्फ मैं ही देख सकता हूँ मेरे account में अभी यह public नहीं है तो इसलिए मैं google drive से उस file को share with anyone करके उसकी link निकाल लूँगा then action event में मैं choose करूँगा share a file with anyone है ना क्योंकि मैं यही चाहता हूँ connect पर click करूँगा then पुराना वाला connection ही use करूँगा जो करवाद कर चुका हूँ अभी पहले से then यहाँ पर इसको मैं map पर कर दूँगा then यहाँ पर मैं map कर दूँगा document ID document ID map कर दूँगा यह रही हमारी document ID हमें यहाँ से मिलेगी यह map कर दी ठीक है अब click करूँगा save and send test request पर तो यह मुझे बहुत सारी links दे देगा अलग-अलग format में PDF format में SVG format में plain text format में है ना दिखाता हूँ आपको ओके सो जैसा कि आप लोग देख पा रहा है यह application format में ठीक है यह HTML format में यह हमारी PDF format में हमारा जो काम है वो है से मैं send करूँगा PDF format में यह links मुझे मिल गई है अब मैं क्या करने वाला हूँ अब मुझे send करना है Gmail पे एक email send करना है Gary Monroe के Gmail पे कि यह ticket रहे आपके तो क्या करूँगा प्लस पे click करूँगा और यहाँ पे choose application में इस बार मैं choose करूँगा Gmail को क्योंकि मैं Gmail से ही email send करूँगा connect पे click करूँगा connect पे click करने के बाद click करूँगा add new connections पे then connect with Gmail पे connect with Gmail पे click करने के बाद वो account choose करूँगा जिस account से मैं message वो email send करना चाहता हूँ तो वो है आशी राय वाला account click करके select कर लेता हूँ then continue पे click कर देता हूँ don't worry पैबली connect is 100% safe authorization जो है successful हो गया है then मेरा Gmail successfully connected है पैबली connect से first जो field आई है वो है recipient email address की जो की required है तो यहाँ पे हमें map करना है Gary Monro का email address जो की हमारे recipient है तो वो कहां मिलेगा वो हमें मिलेगा razor पे से जो data capture किया था उसके अंदर तो razor पे click किया नीचे scroll किया email address यह रहा Gary Monro इस email address पर ही जो है mail send होगा ccbcc आपको fill करना है fill कीजिए यहना मैं blank छोड़ रहा हूँ sender name कुछ भी दे सकते हैं जो आपको देना हूँ आपकी company का name जो भी आप दे सकते हैं ठीक है मैं दे रहा हूँ पैबली मेरी ticket ठीक है आपको जो लिखना हो लिख सकते हैं ठीक है email plane रहेगा ठीक है email content email content में क्या रहेगा तो यहाँ पर email content मैं मैं लिख देता हूँ hey there please find your event find your ticket in the attachment find your ticket in the attachment ठीक है तो मैंने यही लिखा है खाली आप और बड़ा जो email है वो भी लिख सकते हैं जैसा आपको लिखना हो सजाके वैसा आप कर सकते हैं full stop लगा देता हूँ नीचे लिख देता हूँ thanks और नीचे company का नाम team family ठीक है बस अब क्या करता हूँ नीचे आ जाता हूँ यहाँ पर file name हमें क्या देनी है email के अंदर सो यहाँ पर file name हम लिख देता है ticket ठीक है और attachment यहाँ पर attachment में हमें map करना है कौनसी वाली url png वाली url जो हमने अभी google drive से निकाली है pdf वाली sorry तो हम क्या करेंगे नीचे आएंगे क्लिक करेंगे attachment की blank field पर नीचे scroll करेंगे लास्ट वाला google drive उस पर क्लिक करके हम चूज कर लेंगे हमारा यहाँ पर नीचे आके जो है response received हो गया है और successfully Gary Monroe के Gmail पर एक email पहुंच गया है चल के check कर लेते हैं so यह Gary Monroe का email आप जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं just अभी अभी जो है एक email आया है open करके दिखा देता हूँ hey there please find your ticket in the attachment thanks team family open करके दिख लेते हैं ticket को okay so yes बिलकुल एकदम correct ticket है हमारा name Gary Monroe और token है 618996 ठीक है और यह रहा QR code है ना इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि हमने successfully integrate कर दिया है हमारे जो है किसको हमारे उपर क्या था हमारी first application Razor Pay को हमारे Gmail से okay हमने successfully integrate कर दिया हमारे Razor Pay को हमारे Gmail से अब जब भी Razor Pay में कोई new payment जो है capture होगी तो automatically QR.io से एक QR code जो है generate होगा और automatically Google Docs से एक document एक template की help से ticket create होगा है ना ticket create होने के बाद जो है automatically वो QR code एक specific location पे add हो जाएगा जो की location है हमारी यह वाली नीचे वाली है ना और फिर उसके बाद क्या होगा उसके बाद Google Drive से file automatically जो है share with anyone हो जाएगी और automatically जिसने भी payment जो है की है उसको उसके Gmail पे एक email send हो जाएगा कुछ इस तरह से जिसके अंदर ticket भी होगी है ना हमने यह सब automation किसकी help से किया हमने किया यह पैबली connect की help से ना सिर्फ इन applications को पैबली connect की help से आप multiple applications को integrate कर सकते हैं automate कर सकते हैं वो भी बिना किसी परिशानी के जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ इस वीडियो की description box में आपको एक link मिलेगा जो की होगा इसी workflow का जिस पे click करके आप यह same amazing workflow अपने account में यूज कर सकते हैं वो भी एकदम free में इस automation में अगर आपको कोई दिक्कत आती है इस वीडियो से related आपके कुछ questions होते हैं या आप हमारी team से या मुझसे बात करना चाते हैं तो आप हमसे contact कर सकते हैं admin at directpably.com पर और अगर आपके कुछ questions हैं queries हैं यहां दी गई हुई link पर और यह video अगर आपके लिए helpful रहा और यह video आपने पसंद किया है तो आप इस video को like करना मत भूलेगा और channel को subscribe करना मत भूलेगा Thank you